जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel SGSTUDY पे। दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं Indian Coastguard DB के new vacancy 2024 के बारे में। जैसा कि आप सभी को पता है, अभी आप लोगों को पता होगा कि जीडी का और यांत्रिक की वैकेंसी आई है, लेकिन इस बार जो है डोमेस्टिक ब्रांच यानी कि डीबी की जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो रिलीज़ नहीं किया गया है। क्या इस बार भर्ती आएगी भी या नहीं आएगी भी, उस पर भी हम लोग डिस्कस करेंगे। अगर आती है तो इसके लिए एलिजिबिलिटी कंडीशन, एज क्राइटेरिया क्या रखा जाएगा वो चीज़ हम लोग जानेंगे। ये नोटिफिकेशन आप देख रहे हो, ये पिछले आ, मतलब कि वैकेंसी का नोटिफिकेशन है, इस बार का नोटिफिकेशन कुछ अलग है, वो भी मैं दिखा दूंगा इस वीडियो के बाद, ठीक है। तो सबसे पहले आप लोग देखो यहाँ पर, सबसे पहले हम लोग बात करते हैं नाविक डोमेस्टिक ब्रांच के लिए, ठीक है। तो ये जो है दसवीं पास की जॉब होती है और दसवीं पे बहुत सारे बंदे फिलअप करते हैं, क्योंकि बहुत ऐसे बच्चे होते हैं कि दसवीं पास करते ही हैं और सोचते हैं कि हम Indian Coastguard के लिए अप्लाई करें। तो अगर इस बार मतलब कि डीबी की वैकेंसी नहीं आए तो फॉर्म में गिरावट देखने को ज़रूर मिल जाएगा, ठीक। तो दसवीं पास पे ये भर्ती आती है। अगर हम लोग डेट ऑफ बर्थ की बात करते हैं ना, तो डेट ऑफ बर्थ आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। सबसे पहले इसमें आप लोग का जो है ना बाईस से लेकर अठारह से लेकर बाईस वर्ष तक एज है, ठीक है, चाहे डीवी यांत्रिक और, और जीडी हो, ठीक है। डीवी में भी आप लोग अठारह से बाईस के बीच में एज मांगा जाएगा। और पिछले बार की बात करते एज, तो तीनों कैटेगरी का एक ही सेम डेट ऑफ बर्थ होता है, ठीक है। और इस बार भी शायद से सेम ही है। देखो एक मई दो हज़ार दो से लेकर तीस अप्रैल दो हज़ार छः के बीच में क्या रखा गया है मेरे भाई, डेट ऑफ बर्थ रखा गया है, ठीक। तो यह है पिछले भर्ती का। अगर इस बार भर्ती आती तो डेट ऑफ बर्थ क्या रहेगा, तो वो चलिए वो दिखाते हैं आपको। तो मेरे भाई आप लोग देख रहे हो ये नोटिफिकेशन फिर से मैंने ओपन किया और ये जनरल ड्यूटी और यहाँ पर हो रहा होगा डीवी हो रहा होगा। ये इस बार का नोटिफिकेशन है वन बाई दो हज़ार के लिए, ठीक है। अब चलिए हम लोग आते हैं थोड़ा सा नीचे और आप लोग को मैं दिखाता हूँ जैसे कि डेट ऑफ बर्थ क्या इस बार रखा गया। तो इस बार जो डेट ऑफ बर्थ रखा गया है वो देखो एक मार्च 2003 से लेकर 28 फरवरी 2007 के बीच में। अगर डीबी की इस बार वैकेंसी आती भी है तो इस बार भी डेट ऑफ बर्थ क्या होगा, सेम होगा, एक मार्च 2003 से लेकर 28 फरवरी 2007। इसके बीच में अगर आप लोग का डेट ऑफ बर्थ होता है तो ईजिली आप इस फॉर्म को अप्लाई कर पाओगे डीबी के लिए, सो कोई टेंशन वाली बात नहीं है। अभी इसमें ऑफिशियल नोटिफिकेशन रिलीज नहीं किया, क्या अलग से ऑफिशियल नोटिफिकेशन रिलीज देखने को मिल सकता है? तो मैं आपको बता दूं मेरे भाई, इसमें आप लोग को बताऊं तो इसमें मतलब कि हम बोल सकते हैं एट्टी परसेंट चांस है कि आ, मतलब कि अलग से नोटिफिकेशन रिलीज़ करे Indian Coastguard DB के लिए, नहीं तो मैं बोल सकता हूँ बीस परसेंट चांसेस है कि नहीं होगा। और यहाँ पर आप लोग वेट कर सकते हो, कम से कम आप लोग इस वैकेंसी के लिए कम से कम फाइव टू टेन डेज़ आप लोग वेट कर लो, ठीक है, five to ten days wait कर लो। पाँच से दस दिन में आप लोग का इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन अगर देखने को मिल जाता है डीवी का, तो आप लोग को चांसेस है कि देखने को मिल जाएगा इस बार डीवी की वैकेंसी। अगर भर्ती का कोई भी नोटिफिकेशन रिलीज़ नहीं होता है पाँच से दस दिन में, तो फिर समझ जाना कि इस बार Indian Coastguard DB का जो नोटिफिकेशन है वो रिलीज़ नहीं होगा। और ज़्यादा चांस है कि वही है कि रिलीज़ ना होने का। क्यों? क्योंकि जब भी डीवी निकालता है नोटिफिकेशन तो उसमें क्या होता है मेरे भाई, यहाँ पर डीवी, जीडी, यांत्रिक तीनों के साथ। आपने बहुतों बार ये भी देखा होगा कि कितना बार यांत्रिक की वैकेंसी नहीं रहती थी, सिर्फ और सिर्फ जीडी और मेरे भाई डीवी की वैकेंसी आती थी, तो अलग से कोई भी यांत्रिक की वैकेंसी नहीं निकाली जाती थी। लेकिन फिर भी डीवी एक टेंथ लेवल पोस्ट की जॉब है जिसमें कि अच्छे खासे रिक्वायरमेंट मांगते हैं, क्योंकि यांत्रिक में क्या होते हैं उसमें इंजीनियरिंग वाले बच्चे जाते हैं, तो इसलिए मुझे चांसेस लगते हैं कि डीवी की वैकेंसी आप लोगों को पाँच से दस दिन में देखने को मिल जाएंगे। लेकिन याद रखना मेरे भाई, अगर आपने जीडी के भी फॉर्म फिलअप किया हो या यांत्रिक के भी फॉर्म के लिए फिलअप किया हो, तो आपको डीवी के लिए क्लास लेना पड़ेगा, क्योंकि आपके एग्जाम में डीवी के भी एग्जाम पास करना पड़ता है। तो डीवी की क्लास हमारे चैनल पे ऑलरेडी पड़े हुए हैं, जाके आप लोग ज़रूर देख लीजिएगा। प्ले लिस्ट में रीजनिंग आप लोग को मिल जाएगा, जीके मिल जाएगा, साइंस मिल जाएगा, सब कुछ मिल जाएगा, तो आप लोग जाके ज़रूर देख लेना। अब हम लोग बात करते हैं कि आप लोग को बताएं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होता है डीवी ज्वाइन करने के लिए, उसके बाद फॉर्म कब से मतलब कि कब तक आ सकता है, ठीक है। तो आप लोग को अभी जो डेट देखोगे, अभी चौदह आज
कि जून है, आप लोगों को वेट जाना क्या आएगा उससे उसके बाद नहीं आता इसके।
तो कोई भी चांसेस नहीं है कि इस बार Coastguard DB की वैकेंसी आएगी, ठीक है। अब क्या रीज़न होगा वो कुछ कह नहीं सकते, हो सकता है कि सीट फुल हो या कुछ भी हो, उसके कारण ये भर्ती नहीं निकालें डीवी का, या कुछ भी रीज़न हो सकता है, ठीक है, नहीं निकालने का, वो अभी कुछ भी पता नहीं है। इंटरनल जैसे ही पता चलता है मैं आप लोगों को टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा, लिंक का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, टेलीग्राम पे search करना है SGSTUDY और आप लोग ज्वाइन हो जाना। बात करते हैं डीवी में पोस्ट आप लोगों को देखने को मिलता है, कभी कभी तीस पोस्ट देखने को मिलता है, कभी कभी आप लोगों को साठ पोस्ट देखने को मिलता है, इससे ज़्यादा पोस्ट आप लोग को देखने को नहीं मिलता है, डिपेंड करता है कितना भर्ती। पिछले बार की बात करते हैं तो पिछले बार तीस पोस्ट पे ही भर्ती निकाली गई थी डीवी के लिए, और इस बार निकाला ही नहीं गया है, यानी कि समझ जाओ कि तीस तीस बंदे को ले रहे हैं, ठीक। तो अभी सीट शायद से फुल हो तो बंदे को नहीं लिया, जैसे ही रिटायर होते हैं तो खाली होगा तो वो वैकेंसी निकालेंगे, ये भी सीन हो सकता है मेरे भाई, ठीक। अब यहाँ पर आप लोगों को मैं क्लियर कर दिया। अब देखो मैं बोलूँगा कि जो बच्चे ट्वेल्थ पास कर लिए हो, ठीक है, ट्वेल्थ पास कर लिए हो, तो वो वेट मत करो कि हमें डीवी का ही फॉर्म डालना चाहिए। मैं बोलता हूँ डीवी में कंपटीशन बहुत ज़्यादा है। रीज़न क्या है मेरे भाई कि टेंथ पास पे बहुत सारे ऐसे बंदे होते हैं जो फॉर्म डाल देते हैं, ट्वेल्थ बहुत कम ऐसे बंदे होते हैं पास होते हैं। आजकल ऐसा नहीं कि ट्वेल्थ पास नहीं, कि बहुत बहुत मतलब कि बच्चे जो है ना टेंथ से मतलब कि ट्वेल्थ में आने में बहुत पढ़ाई छोड़ देते हैं, तो ऐसे में ट्वेल्थ वाले बच्चे में कंपटीशन थोड़ा अच्छा रहेगा। और ट्वेल्थ में जो अच्छा से इलेवेंथ और ट्वेल्थ की क्लास किया होगा वही बना पाएगा, क्योंकि इसमें आप लोगों को पता होगा जीडी के एग्जाम में मेरे भाई फिजिक्स और मैथ जो होता है वो ट्वेल्थ का होता है, और ट्वेल्थ का इंटीग्रेशन डिफ्रेंशिएशन अच्छा से ये सब किया होगा तो आराम से कर लेगा एग्जाम को अच्छे से क्रैक। उसके अलावा आपने तो सेवेंथ एट्थ नाइन्थ टेंथ तो पढ़ा ही होगा, जो कि डीवी का सिलेबस होता है, लाभ हानि परसेंटेज इन सबसे क्वेश्चन होगा, जीके होगा और इंग्लिश तो नॉर्मल होता है, ठीक है। तो ये होने वाला है। बाकी आप यांत्रिक के लिए भी कर रहे हो तो वो भी वह, वही चीज़ें इंजीनियरिंग कर रखे हो उससे आप लोग का अगर ट्रेड से क्वेश्चन और डीवी के पेपर देने पड़ेंगे, दो चीज़। मैं बोलूँगा कि डीवी का अगर वैकेंसी नहीं आया तो जीडी के फॉर्म को आप लोग ज़रूर डालिएगा। रीज़न बता रहा हूँ कि इसमें सिलेक्शन होने के चांस बहुत ज़्यादा होते हैं डीवी की अपेक्षा। डीवी में तीस सीट पे आप कितना फाइट करोगे मेरे, ठीक है। जीडी में सीट जो होता है दो सौ साठ साठ होता है, ढाई सौ सीट थोड़ा अच्छा लगता है देखने में भी और फाइट भी किया जा सकता है। तो मैं बोलूँगा कि 260 सीट पे जीडी के वैकेंसी के लिए आप लोग फाइट करो, फॉर्म को डालो, अच्छा से प्रिपरेशन करो, सिलेक्शन ज़रूर होगा। एक बोनस पॉइंट आप लोग के लिए ये है कि डीवी के एग्जाम या जीडी के एग्जाम या यांत्रिक एग्जाम, तीनों एग्जाम दो, उसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं है। नेगेटिव मार्किंग नहीं है तो जो भी बच्चा अच्छा खासा पढ़े पढ़े हुए है उसके लिए बेनिफिट हो जाएगा, और जो नहीं पढ़ा है वो भी टुक्का खेल के निकल जाता है। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि फॉर्म को छोड़ना मत। अगर आप लोग का डेट ऑफ बर्थ है इतना तो आप लोग ज़रूर अप्लाई कर देना। देखो इस बार का डेट ऑफ बर्थ क्या रखा गया है जीडी के लिए भी मैं बताया भी हूँ, एक बार फिर से मैं रिपीट कर देता हूँ। एक मार्च 2003 से लेकर 28 फरवरी 2007 के बीच में होना चाहिए आप लोग का डेट ऑफ बर्थ। मैं सब कुछ क्लियर कर दिया हूँ। अगर अभी भी कुछ डाउट है कमेंट सेक्शन में आस्क कर सकते हो। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया ज्वाइन कर लेना, ठीक है। बाकी मिलते हैं दोस्तों एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।